ओम शान्तिम, ओम शान्तिम, ओम शान्तिम संगम युग पर स्वयम भगवान हम सभी को अपने सर्व खजाने देने आया है भग्यवान है वो आत्माई और उद्धिमान है वे सभी जो उनसे सर्वस्व प्राप्त कर लेते हैं और जो अपनी उद्धि को यामा उल्जाय रखते हैं वो खाली हात रह जाते हैं चिंतम करें भग्वान भग्यवाठने आया है पर हम सुक देने आया है शानती की शक्ति भरने आया है परदान दे रहा है हम कहां है एक साथो नहीं हम उसकी और से मुख सेरे हुए हैं जनम जनम तो उसे पुगारते आये है प्रभु आओ वायदे करते आए आप आओगे तो हम यह यह करेंगे यह वल आपकी हिमत पर चलेंगे सरवस सुने और चावर कर देंगे और जब वो आ गया है तो उसकी ओर देखते भी नहीं उसकी कम सुनते हैं बाबा कहा करते हैं बच्चे तुम मेरी कम सुनते हो वो माया की ज्यादा सुनते हो, लेकिन नहीं, जिसने जनम जनम हमारी सुनी है, सुनवाई की है, अब उसकी हमें अवज से सुनना है, उसकी सुनेंगे, तो पुन है, वो बारम बार हमारी सुनेगा, तो हम अब उससे सर्वत सुप्राप्त करने के लिए संसार से वुद्धी योग पूरी तरहे निकाल दें संसार में दो ही चीजे हैं व्यक्ति और वैभव और सभी आत्में इन में ही अटके हुए हैं कोई मनुस्यों के मोहों में तो कोई मनुस्यों से मिलने वाली परिशानियों में दिस्टर्ब हैं किसी को सुख नहीं है कोई वैभवों के पीछे भाग रहे हैं वैभव आगे आगे चले जा रहे हैं वो पीछे पीछे दोड रहे हैं वैभों को ले भी नहीं पाते, और इंट्रस्नाओं को मिठा भी नहीं पाते, भगवान आ गया है, ठिकाना मिल गया है, मंजिल दिखा दी है, लक्ष सामने खड़ा कर दिया है, अब विचलित होने का समय नहीं है, अन्य था, ये दिन बहुत यादाया करेंगे, कि भगवान सम्मुक थे, सर्वसु देने आये थे, विच्छु कल्यान का कारिये करा रहे थे, हमें अपना साथी बनाया था, वो खुद समर्थ होते हुए भी, उसने हमें अपना साथी बनाया था, और हमने क्या किया, उसकी ओफर को सुईधार भी नहीं किया, लेकिन तब तो पच्ताने से कुछ होगा नहीं, क्योंकि चिडिया खेत चुग गई होगी, समय निकल गया होगा, हाहाकार का समय आजाएगा, विश्व परिवर्तन का समय आजाएगा, युग बदलेगा, और सभी लोग उन्हें पुनात्माओं की ओर देखेंगे, जिनोंने स्वयम को सजानों से भरपूर किया है, तो स्वयम को तरप्त करने के लिए, और विश्व सेवा के लिए, आप चार ओर से अपनी बुद्धी को समेत कर, बेहद का वेराग इधारन करें, वेराकार्थ सूख अपन नहीं, वेराकार्थ है, चार ओर से बुद्धी समेतना, केवल एक में लगाना, दुनिया के जो आकर्षन है, चाहे वो देधारियों की ओर हो, चाहे धन समपदा की ओर हो, चाहे पद पोजिशन की ओर हो, चाहे मान सम्मान की ओर हो, उससे स्वयम को बाहर निकालना है, इसको ही कहते हैं, पूरी तरहे बैगर बन जाना, सब कुछ एक पर स्वाह क कर देना संपूनाकर्षन एक में सर्वस्व प्राप्तियां एक से करनी हैं यद्पिये मार कईयों को थोड़ा कथे नुए लगता है पंतु इसका अच्छा नुभव करना है इसको सरल बनाना है आज प्रैक्टिस करेंगे यह संसार का खेल पूरा हो रहा है चोरा से जनम हमने बहुत सुन्दर पार्ट वजाए हम एरो एक्टर रहे हैं अब सब कुछ छोड़ कर और बाबा से सब कुछ लेकर हमें घर वापिस जाना है तो आत्मा को जाते हुए देखेंगे सब कुछ छोड़ कर मैं आत्मा जा रही हूं अपने धाम और बैठ रही के पास और फिर सुतिव में आएंगे पार्ट वजाए में देव सुर। आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम च्छान्पी